This is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है role of middle ear in hearing. तो सुनने में middle ear क्या रोल निभाता है, एक्सटर्नल ईयर का ठीक है वो तो कैच करते हैं, जो अपन का पिन्ना रहता है यहाँ वहाँ से जैसे तरह से साउंड वेव्स आई उनको कैच करना होता है, लेकिन रोल जो मेन रहता है कि इसका middle ear का और इनर ईयर का। तो पहले अपन देख लेते हैं कि role of middle ear क्या है, middle ear क्या करता है, और उसके बाद देखेंगे इनर ईयर क्या करता है। ठीक है, middle ear में क्या होता है, मान लीजिए कोई साउंड आ रही है, ये अपना ईयर है, ये साउंड यहाँ तक तो पहुँच गई और ये अपनी क्या थी, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, ये यहाँ पे टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, उसके बाद ये middle ear है। ठीक है, तो इसने पूरा बाहर से जितनी भी साउंड्स थी सबको कैच कर लिया। अब उसको टिम्पेनिक मेम्ब्रेन तक पहुँचाना है। अब टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के बाद तीन क्या हैं, बोन्स हैं, ये तीन, मेलियस, इनकस, स्टेपीज, और फिर यहाँ से कोक्लिया में जाना है। तो तीन तो बोन्स हैं, यहाँ पे एक मेम्ब्रेन भी है, तो इतने सारे ऑब्स्ट्रक्शंस हैं किसके लिए, साउंड वेव्स के लिए। अब साउंड वेव मैंने भेजी तो थी हंड्रेड फ्रिक्वेंसी के साथ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे पहुँच कितनी पाई, सिक्सटी, और यहाँ पे कितनी पहुँच पाई, फोर्टी तक, क्योंकि घट गए, इतने सारे ऑब्स्ट्रक्शंस थे। तो क्या कुछ ऐसी मैकेनिज्म की जाए कि जितने फ्रिक्वेंसी से भेजो उतनी तक ही पहुँच पाए, ऐसा कुछ सिस्टम कर सकते हैं क्या अपन? तो इसी सिस्टम को अपन पढ़ लेंगे impedance matching के थ्रू। ठीक है, आपको समझ आ गया ना क्या देखने वाले अपन, रोल क्या हो रहा है middle ear का। बोन्स के थ्रू जितनी फ्रिक्वेंसी की वेव्स आई है ईयर में उतनी ही फ्रिक्वेंसी की कोक्लिया तक अपन को पहुंचे और उतना ही सेंसेशन दिमाग तक पहुंचे ताकि सुनाई दे कि हाँ इतने फ्रिक्वेंसी इतने डेसिबल की वेव यहाँ इस साउंड से या किसी भी इंस्ट्रूमेंट से निकल रही है। तो role of middle ear in hearing is to conduct the sound wave. क्या होता है, साउंड वेव को कंडक्ट करना, मतलब इनर जो एक्सटर्नल ईयर है, एक्सटर्नल ईयर से इनर ईयर तक ले जाना क्या होता है, middle ear का काम होता है। अब उसको उतनी ही फ्रिक्वेंसी मेंटेन करके ले जाना, ये स्पेशल रोल है इसका। When sound wave reach the tympanic membrane it vibrate. तो जैसे इस टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के पास साउंड पहुंची तो ये वाइब्रेट होने लगता है, इस तरह से मेम्ब्रेन रहती है तो वो वाइब्रेट होने लगती है। ये है टिम्पेनिक मेम्ब्रेन। टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के पास जैसे ही साउंड आ रही है तो वो वाइब्रेट होने लगी, ये यहाँ पे वाइब्रेशन होने लगेगा। ठीक है, जोर जोर से वाइब्रेशन होगा, जिससे क्या होती, ये तीन बोन्स देख रही हैं ना, इन बोन्स में इसका वाइब्रेशन पहुंचेगा तो वाइब्रेट होती है। Role of tympanic membrane, tympanic membrane का रोल क्या है, मूव्स इन एंड आउट, तो पहले अंदर की तरफ फिर बाहर की तरफ, इस तरह से मूव करेगी और बहुत सारे वाइब्रेशन जनरेट कर देगी। ये काम होता है किसका, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन का। Due to pressure changes produced by sound wave, तो साउंड वेव के द्वारा कुछ प्रेशर जो प्रेशर चेंज होते होंगे उस वजह से मूव आगे पीछे होती होगी। ठीक है, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन जो रेजोनेटर का काम करती है, जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस करते हैं साउंड के। ठीक है, अब ये वाइब्रेशन क्या करेंगे, role of auditory ossicles, vibration setup in tympanic membrane, जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन का वाइब्रेशन सेटअप था वो कहाँ पे मेलियस इनकस तक पहुँच दिया जाता है और फिर कहाँ तक, स्टेपीज तक पहुँच जाता है। ठीक है, एंड में causing to and fro movement of stapes against oval window and perilymph present in scala vestibuli. तो क्या होता है, ये स्टेपीज है, ठीक है। मैं आपको एक डायग्राम बना के बताऊं, ये वाला डायग्राम आपने नीट में पढ़ा होगा। ये स्केला, स्केला वेस्टिबुलाई होता है, स्केला मीडिया होता है, और ये क्या होता है, स्केला टेम्पेनाई, ठीक है। ये होती है ओवल विंडो और ये होती है राउंड विंडो। तो इसमें क्या जुड़ा होता है अपना स्टेपीज का पार्ट, किसका पार्ट जुड़ा होता है, स्टेपीज। यहाँ पे धक्का देता है, तो स्टेपीज धक्का देता है तो स्केला वेस्टिबुलाई में जाते हैं वाइब्रेशन, क्योंकि यहाँ पे भरा होता है पेरिलिम्फ। क्या भरा होता है, पेरिलिम्फ, ठीक है। और बीच में क्या होता है, एंडोलिम्फ। तो ये वाइब्रेशन भेजने हैं अंदर तक, किसके थ्रू, ये है स्टेपीज, स्टेपीज, ठीक है। तो इस तरह के कुछ कनेक्शंस हैं। स्टेपीज में मूवमेंट हुआ तो वो कहाँ पे पहुँचता है, पेरिलिम्फ के, पेरिलिम्फ के स्केला वेस्टिबुलाई में पहुँचता है, और मूवमेंट किसका होता है, पेरिलिम्फ का होता है, ठीक है। तो vibration setup and tympanic membrane sent through malleus and incus reach to stapes causing to and fro, to मतलब आगे पीछे तरह के, to and fro movements of stapes against oval window and perilymph present in scala vestibuli. Impedance matching, ये अपन का मेन रोल है middle ear का। impedance matching का क्या होता है, ऑब्स्ट्रक्शंस, जब कोई साउंड वेव जा रही है तो उसके लिए ऑब्स्ट्रक्शन आ रहे हैं। ऑब्स्ट्रक्शन किसके थ्रू आ रहे हैं, फ्लूइड मीडियम के थ्रू। तो मान लीजिए ये इस तरह से है, ये कंटेनर में बहुत सारा पानी भरा हुआ है, ठीक है। अब इस जो ये चीज़ डली हुई है बीच में, इसको अपन को आगे पीछे या इस तरह से मूवमेंट करवाना है कि या तो आगे आ जाए या पीछे आ जाए। तो यहाँ से मैं जोर का धक्का लगाऊंगा इस पूरे कंटेनर में, ताकि ये, ये मूव करेगा, इस तरह से मूव करेगा। तो इस वजह से फ्लूइड भी मूव करेगा, तो इस वजह से इसका भी मूवमेंट हो जाएगा, ठीक है, इसका भी मूवमेंट हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं कितना फोर्स लगाऊँ उतना मेंटेन करके मेरे को लगाना पड़ेगा, हाँ ये पूरा बाहर ना निकल जाए, पूरा फ्लूइड बाहर ना निकल जाए, इस हिसाब से लगाना पड़ेगा और इसका मूवमेंट हो जाएगा। बस यही करना है ईयर वाले impedance matching में। Process by which tympanic membrane and ear ossicles convert the sound energy into mechanical vibrations in cochlear fluid. अब कॉक्लियर फ्लूइड क्या है, ये यहाँ पे भरा हुआ, तो अभी आई कौन सी है अपन की, साउंड एनर्जी आई है, और उसको कन्वर्ट क्या में करना है, मैकेनिकल वाइब्रेशंस में। तो मैकेनिकल वाइब्रेशन में कन्वर्ट करने के लिए जो प्रोसेस होती है उसको क्या बोलते हैं, impedance matching होती है, ठीक है। अब इसमें फ्लूइड पहले तो शांत भरा हुआ है, अब जब इसमें धक्का लगेगा, और धक्का कौन लगाएगा, स्टेपीज, यही तो वो व्यक्ति है। तो ये धक्का लगाएगा ना तो फ्लूइड में क्या होंगे, वाइब्रेशन आएंगे, और वाइब्रेशन जब इधर नीचे वाली तक पहुंचेंगे तो ये बेसिलर मेम्ब्रेन है, यहाँ पे टेक्टोरियल होता है, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, और उसका मूवमेंट हुआ तो हेयर सेल्स हो जाएंगे, उसकी वजह से जनरली जब उनकी कॉकलियर नर्व होती है उसके थ्रू कहाँ पे सेंसेशन चला जाएगा, ऑडिटरी पाथवे के थ्रू ब्रेन में, ठीक है। तो यही करना है। तो impedance matching में क्या हो रहा है, जो साउंड एनर्जी है उसको मैकेनिकल वाइब्रेशन में अपन बदल रहे हैं विथ मिनिमम लॉस। जितनी अपन ने भेजी थी शायद उतनी ही पहुंच जाए, ज़्यादा लॉस ना हो पाए, तो इसलिए अपन impedance matching कर रहे हैं with minimum loss of energy by matching the impedance offered by fluid. तो इम्पीडेंस मतलब एक तरह का अवरोध, अवरोध हो रहा है कि उस वेव को जाने नहीं देगा, लेकिन अपन उसी उतनी ही उतने मतलब जितना उसका इम्पीडेंस है उस हिसाब से अगर अपन धक्का लगाएं तो फ्लूइड भी एक तरह से हिलने लगेगा और वो मैकेनिक मैकेनिकल वेव आगे बढ़ पाएगी। साउंड वेव इन किसके रूप में बढ़ पाएगी, मैकेनिकल वेव के रूप में या मैकेनिकल वाइब्रेशन के रूप में, ठीक है। इम्पीडेंस मीन्स ऑब्स्ट्रक्शन या अपोजिशन टू पैसेज, ऑपोजिशन का टू पैसेज मतलब वो जाने नहीं दे रहा है किसको, साउंड वेव को। Offered by perilymph due to own inertia, perilymph के थ्रू ये लग रहा है क्योंकि वो खुद क्या है शांत बैठा हुआ है, जब उसको एक टाइप का धक्का लगेगा तब जाके वो मूव करेगा। Tympanic membrane and ossicles match the impedance offered by fluid to a great extent. तो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन और ऑसाइकल इसको मैच करते हैं और फिर सोचते हैं कि हाँ इतना धक्का इसको चाहिए अगर इतना शांत बैठा हुआ है। It is because the ossicle act like a lever system, so stapes exert a greater force against the cochlear fluid. तो अब ये मेन रोल क्यों निभा रहे हैं, क्योंकि धक्का लगाने में इन्वॉल्व कौन हो रहा है, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन और ऑसाइकल्स। ऑसाइकल्स में से कौन, स्टेपीज, क्योंकि स्टेपीज सबसे पास में ओवल विंडो के, ओवल विंडो में धक्का पहुंचेगा तो वो कहाँ पे पहुंचेगा, पेरिलिम्फ में पहुंचेगा, ठीक है। अरे इस डायग्राम से समझ आ रहा है कि नहीं, ये स्टेपीज है, स्टेपीज यहाँ पे धक्का लगाएगी तब जाके पहुँच पाएगा ना आगे। अब इसको इस तरह के डायग्राम से बता सकता हूँ मैं, ये स्टेपीज है, स्टेपीज आगे धक्का लगाई तब जाके पहुँच पा रहा है ना, ठीक है। Cause generation of vibration in cochlear fluid, और इस तरह से धक्का मारने से क्या होगा, कॉकलियर फ्लूइड में क्या हो जाएंगे, वाइब्रेशन जनरेट हो जाएंगे। Force exerted by foot plate of stapes on cochlear fluid is 70 to 22, 17 to 22 greater than the force exerted by sound wave at tympanic membrane. Tympanic membrane जितना फोर्स लगता है उससे 17 से 22 गुना ज़्यादा फोर्स मारता है कौन, स्टेपीज, किस पे, ओवल विंडो पे। ये क्यों ज़रूरी है, क्योंकि ऑब्स्ट्रक्ट हो गया था जो साउंड अपन ने साउंड वेव भेजी थी ना, वो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन और बोन्स में ऑब्स्ट्रक्ट हो गई थी, उसकी जो एनर्जी इतनी से भेजी थी उतनी एनर्जी नहीं बची थी, इस वजह से यहाँ पे अपन को बढ़ानी पड़ी। अब क्यों बढ़ी तो वो देख लेते हैं। Head of malleus is longer than long process of incus, so higher force generate. तो पहले से फोर्स जनरेट हो गया बहुत सारा, क्योंकि यहाँ से टिम्पेनिक मेम्ब्रेन ने धक्का किसको मारा, मेलियस को, उसके बड़े से हेड को। अब surface area of tympanic membrane 55 था और large compare to that of foot plate of stapes, और स्टेपीज का कितना है 3.2, बहुत ही कम सरफेस एरिया। और अपन जानते हैं जब कम सरफेस, सरफेस एरिया होता है तो फोर्स क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। इस तरह से इसका रिलेशन होता है, ठीक है। तो सरफेस एरिया ज़्यादा हुआ तो फोर्स कम हुआ, और फोर्स कम, जो सरफेस एरिया कम हुआ तो फोर्स ज़्यादा हुआ।
तो इस वजह से स्टेपीज ज़्यादा फोर्स लगा देती है। सिग्निफिकेंस क्या हो जाता है impedance matching का? Most important function of middle ear, because of impedance matching the sound wave, जो स्टिमुलाई आया या साउंड वेव आई है, transmitted to cochlea with minimum loss of intensity, मतलब जितनी इंटेंसिटी से लाए थे ना लगभग उतनी उतनी ही इंटेंसिटी से पहुंच पाए। Without impedance matching conductive deafness occurs. तो अगर impedance matching नहीं हो पाई तो फिर जो कंडक्शन हो रहा था उसकी वजह से क्या हो जाएगा, डीफनेस हो जाएगी। मतलब जितनी अपन को जितने हिसाब से जितने डेसिबल की वेव आई थी उतने हिसाब से नहीं भेज पाएंगे। तो ये होता है impedance matching और middle ear का रोल। ठीक है, thank you guys, please like share and subscribe the channel.